अच्छा भाई लास्ट क्लास में हम लोगों ने रैंडम की अ, जो सेशन था रैंडम फंक्शन का बिल्ट इन फंक्शन उसकी हम लोग अ, एक सिनेरियो हम लोगों ने किया था दो तीन सिनेरियोज हो चुके हैं। अब उसके बाद ये एक लास्ट सिनेरियो है जिसमें हम लोगों ने रैंडम फंक्शन को जनरेट करना है। एक रैंडम फंक्शन को जनरेट नहीं करना हमने रैंडम चार को जनरेट करना है। रैंडम चार को जनरेट करने का क्या मतलब है कि भाई आपने एक रैंडम करेक्टर जनरेट करना है। सही है? अब थोड़ा सा ये डिफरेंट और अजीब सा क्वेश्चन था मतलब है आसान कोई मुश्किल चीज़ नहीं है लेकिन इसको समझना इसको यहाँ तक इसके सोल्यूशन तक पहुँचना जो है वो थोड़ा सा थोड़ा सा अजीब सा है। तो अगर इसको गौर से पढ़ते हैं क्योंकि इसमें कंटेंट जो है हमें कम दिया हुआ है सही है? और हम लोगों ने अपने डाटा को देख के जितना चीज़ें दी हुई हम लोगों को उसी को देख के हम लोगों ने इसको इस्तेमाल करना है और समझना है कि क्या इसमें सोल्यूशन क्या बन सकता है सही है? चलो अब इसको देखते हैं ज़रा यहाँ पे सब। अच्छा सबसे पहली चीज़ वो हमसे कह रहा है जनरेट अ सिंगल सही है? वर्ड पे फोकस करना सब मेरे साथ। जनरेट अ सिंगल एक चीज़ क्या बोली उन्होंने? कीवर्ड देखो, एक सिंगल रैंडम करेक्टर जनरेट करना है, सही है? From within one of the within one of the अच्छा अब वन ऑफ द पे फोकस करो। वन ऑफ द का क्या मतलब होता है भाई? ये बताओ। One of the following ranges मतलब इनमें से एक, ऐसे ही है? कोई भी इनमें से तीन में से कोई एक रेंज होगी। नहीं नहीं, पहले गौर से सुनो, पहले मेरे सोल्यूशन को गौर से सुनो, जो मैं पढ़ रहा हूँ उसको सिर्फ समझने की कोशिश करो, मैं पढ़ कैसे रहा हूँ। Generate a single random character एक सिंगल रैंडम करेक्टर चाहिए, एक चाहिए मतलब ए टू जी स्मॉल में से चाहिए, या तो ए टू जी कैपिटल में से चाहिए, या तो जीरो टू नाइन में से चाहिए, सही है? लेकिन रैंडम होना चाहिए। अब उसके बाद वो क्या कह रहे हैं? Within one of the following मतलब इन तीन में से कोई एक रेंज चूज करनी है। अब मुझे यहाँ पे कंफ्यूजन हो रही है कि मैं अब आगे बढ़ते हैं, चलो मुझे अभी थोड़ी बहुत कंफ्यूजन है इस पार्ट के अंदर, मैं वापस आऊँगा इस पर, लेकिन अभी आगे देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें दी हुई हैं हमें। करेक्टर रेंज दी हुई है 97 टू 122। मुझे एक चीज़ पता है, मोहम्मद शोएब अभी बस स्टार्ट हुआ है, मुझे एक चीज़ पता है कि मेरे पास कोई रैंडम करेक्टर जनरेट करने का कोई बिल्ट इन फंक्शन नहीं है, लेकिन मेरे पास एक चीज़ है विच इज़ योर रैंड, जो फंक्शन आप लोगों का है, जो कि रैंडम नंबर जनरेट करता है। तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा उसके लिए, रैंडम नंबर जब जनरेट करता है तो मैंने यहाँ पे देखा उसकी ए एस की वैल्यूज़ होती हैं, हर अल्फ़ाबेट जो होता है, हर कोई भी करेक्टर जो होता है वो उसकी एक पर्टिकुलर ए एस की वैल्यू होती है। तो अब मैं उसको इस्तेमाल कर सकता हूँ, मैं 97 से 122 के दरमियान कोई भी एक रैंडम नंबर जनरेट करवाऊँ और उस पर सी एच आर का फंक्शन लगा दूँ। सी एच आर का फंक्शन क्या होता है कि भाई उस पर्टिकुलर ए एस की वैल्यू को आप लोग करेक्टर में कन्वर्ट कर दो, तो क्या मेरे पास रैंडमली जनरेटेड करेक्टर आ जाएगा? बिल्कुल हाँ आ जाएगा। तो इसमें तो किसी को कोई इशू नहीं होना चाहिए। यहाँ तक जो है अगर थोड़ा बहुत सोचते तो तुम लोग यहाँ पे पहुँच जाते, सही है, बिल्कुल यहाँ तक कोई इशू नहीं आना चाहिए। लेकिन एक इशू आ रहा है कि भाई ए टू जी और कैपिटल ए टू जी या जीरो टू नाइन, इन तीन में से सिर्फ एक करेक्टर चाहिए। अब मैं ये कैसे आइडेंटिफाई करूंगा कि मुझे पहली वाली रेंज में से चाहिए या दूसरी वाली से चाहिए या तीसरी वाली से चाहिए, राइट? तो अब यहाँ पे मुझे इशू आ रहा है। देखो अब इसके अंदर सोल्यूशन क्या है, इसका सबसे बेस्ट सोल्यूशन ये है कि मैं इनको नंबरिंग दूंगा।
मैंने नंबरिंग क्या दे दी इनको? वन टू थ्री सही है, मुझे कंफ्यूजन क्या हो रही थी? कंफ्यूजन ये हो रही है कि इन तीन में से मैं कैसे ये रैंडमली आइडेंटिफाई करूँगा कि मुझे स्मॉल ए टू जी में से चाहिए, मुझे कैपिटल ए टू जी में से चाहिए या ज़ीरो टू नाइन में से चाहिए। सही, कोई भी कैरेक्टर आ सकता है ना? स्मॉल ए आ गया रैंडमली जनरेट हो गया या ज़ीरो जनरेट हो गया। अब मैं इनमें से डिफ्रेंशिएट कैसे करूँगा? अब देखो रेंजेस तो डिफरेंट है इनकी। मैं अगर एक सिंगल रेंज बना के उसके उसके साथ तो नहीं कर सकता हूँ ना कि मैं अगर सिर्फ़ एक ही रेंज बनाऊँ, उसमें से ये तीनों ही आप लोगों के जनरेट हो जाएँ। मुझे तीन अलग अलग रैंडम फ़ंक्शंस क्रिएट करने पड़ेंगे। सही है? एक रैंडम फ़ंक्शन इसके लिए क्रिएट होगा, एक इसके लिए क्रिएट होगा, एक इसके लिए क्रिएट होगा। लेकिन तीन से मतलब तीन डिफरेंट आउटपुट आ रहे होंगे। तो मुझे तीन डिफरेंट चाहिए ही नहीं। मुझे क्या चाहिए? मुझे सिर्फ़ एक ही चाहिए। मोहित अभी देखो देखो देखो, अभी समझो। सही है? तो तीन में से मुझे कोई एक चाहिए। स्मॉल ए चाहिए या तो कैपिटल ए टू जी में से कोई भी नंबर चाहिए, कैपिटल बी या ज़ीरो टू नाइन में से कोई एक रैंडमली नंबर जनरेट करना है। तो इन तीन में से मुझे एक चाहिए और वो भी रैंडम होना चाहिए। तो अब मैंने क्या किया, वन टू थ्री इनको ऑप्शंस दे दिए। वन टू थ्री अब इन तीन को मैं पहले, सबसे पहले मैं क्या करूँगा, मैं रेंज को, मैं रेंज को रैंडमली आइडेंटिफाई करूँगा। मैं पहले आइडेंटिफाई करूँगा कि ए टू जी की रेंज चूज़ करनी है या कैपिटल ए टू जी की रेंज चूज़ करनी है या ज़ीरो टू नाइन की रेंज चूज़ करनी है। तो पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे एक ऐसा रैंडम फ़ंक्शन बनाना है जो कि वन टू थ्री में से मुझे कोई एक ऑप्शन देगा। फॉर एग्जाम्पल उसने मुझे ऑप्शन दिया टू, सही है, उसने मुझे ऑप्शन टू दिया, तो मैं कैपिटल ए टू जी में से जाऊँगा, सिक्सटी फाइव टू नाइन्टी की रेंज लगाऊँगा, रैंडम फ़ंक्शन से रैंड का एक करेक्टर जनरेट कर लूँगा। फॉर एग्जाम्पल अब उसने मुझे रैंडम वन टू थ्री में से रैंडमली जनरेट किया थ्री, तो मैं ज़ीरो टू नाइन पे जाऊँगा और forty eight to fifty seven का करेक्टर को forty eight to fifty seven की उस वैल्यू को इस्तेमाल करके मैं अपनी रेंज को इस्तेमाल कर लूँगा। सही है, तो वन टू थ्री मैंने क्या कर दिया, एक तरीके से अपना वैल्यूज़ कर दी हैं, इन हर एक एक रेंज को मैंने एक वैल्यू दे दी है। चलो अब इसका ज़रा कोड करना स्टार्ट करते हैं, जिसको अभी भी क्लियर नहीं है तो वो कोड के अंदर उसको आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें क्लियर होती चली जाएँगी। देखते हैं भाई। अच्छा जी, क्या ये लोड नहीं हुआ, क्या इशू इसमें? देखो अल्लाह मालिक है। हाँ हाँ मोहम्मद, कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं। अच्छा अब मुझे फ़ंक्शन बनाना है रैंडम चार के नाम से। फ़ंक्शन रैंडम, इसके अंदर हम लोग केस का कॉन्सेप्ट इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि one two three, one two three का मतलब एक ही करेक्ट, एक ही वेरिएबल को हम लोग तीन दफ़ा चेक कर रहे होंगे। तो इफ़ से भी कर सकते हो, if character is equal to one तो स्मॉल ए टू जी वाली कंडीशन। नहीं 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 हुज़ैफ़ा नहीं, मैं बताता हूँ ना। रैंडम चार, मैं भी कोड लिख लूँ फिर तुम लोग और, और डिटेल में समझाता हूँ। रैंडम चार रिटर्न्स चार, कोई पैरामीटर नहीं ले रहा था तो हमने भी नहीं लिया। रिटर्न्स चार।
अच्छा जी रिटर्न्स चार। अब उसके बाद एक दो लाइनें आप लोगों ने छोड़ दी यहाँ पे फॉर your declaration या कोई भी आपने डिक्लेयर करना है। अब मुझे इन तीन में से पहले ऑप्शन चूज़ करना है। बेटा दानिया char is the name of the data type ना करेक्टर तो नाम होता ही नहीं है डेटा टाइप का चार is the name सही है? तो चार ही लिखना है। अच्छा अब मुझे सबसे पहले चूज़ क्या करना है? मुझे रैंडमली जनरेट करवाना है कि मुझे पहली रेंज में से चाहिए, दूसरी रेंज में से चाहिए या तीसरी रेंज में से चाहिए। तो मैंने यहाँ पे रेंज के नाम से एक वेरिएबल बनाया। पहले मैं रेंज आइडेंटिफाई कर रहा हूँ कि मुझे रैंडमली जो जनरेट करना है वो ज़ीरो टू नाइन वाली रेंज में से करना है या सिक्सटी फाइव टू नाइन्टी या कैपिटल ए टू जी वाले में करना है, किसमें से करना है? देखो देखो ना यहाँ पे मोहित, कोई पैरामीटर नहीं था ना इसमें तो नहीं लिया। रेंज रेंज को बनाते हैं भाई। अगर मुझे वन टू थ्री में से, मुझे वन टू थ्री में से कोई रैंडमली जनरेट करना है तो मेरी रेंज क्या बनेगी रैंड के अंदर? मैं इस तरीके से कर सकता हूँ इसको। Int rand three plus one कोई मसला किसी को यहाँ पे? इसमें किसी को कोई इशू? एक दफ़ा सवाल पर दिखा दूँ, देख लो भाई। रैंडमली नंबर जनरेट करना है इन तीन रेंज में से कोई एक। प्लस वन क्यों किया? अब्दुल मोइस कल की क्लास नहीं ली थी? परसों की क्लास नहीं ली थी? अब्दुल मोइस तो फिर ली थी तो फिर क्या मसला है इसमें? अगर 0.5 आ जाता है, सही है, अगर 0.5 आ जाता है, इसका इंटीजर पार्ट क्या होता है? ज़ीरो। तो ज़ीरो प्लस वन करते थे ना, याद है? आपको कुछ याद है? अब्दुल मोइस, क्योंकि वन टू थ्री चाहिए ना मुझे, इंटीजर नंबर चाहिए वन टू थ्री से। फ़ायदा है, फ़ायदा है, मुझसे पढ़ लो अभी। अगर वन पॉइंट फाइव आ जाए तो वन प्लस वन टू हो जाएगा, टू जनरेट हो जाएगा। बिल्कुल साथ, ठीक है। हाँ बिल्कुल one two three. Rand three explain कर दूँ भाई। रैंड थ्री एक ऐसा बिल्ट इन फ़ंक्शन है जो कि ज़ीरो से लेके अब ज़ीरो पॉइंट वन वैल्यू जनरेट कर सकता है और टू पॉइंट नाइन नाइन तक वैल्यू जनरेट कर सकता है। सही है। हाँ इनमें से कोई एक ऑप्शन चूज करना है ना, या तो स्मॉल ए टू जी होगा, या तो कैपिटल ए टू जी, या तो ज़ीरो टू नाइन, इन तीन में से एक करेक्टर चाहिए मुझे। अब वो भी रैंडमली होना चाहिए, सही है। मतलब रैंडमली स्मॉल ए आ जाए या कभी कैपिटल कैपिटल जी आ जाए, कैपिटल एफ आ जाए, या ज़ीरो टू नाइन में एट नंबर आ जाए, इन तीन में से कोई भी रैंडम चीज़ आ सकती है। तो पहले मुझे रेंज को स्पेसिफाई करवाना पड़ेगा।
रेंज को रैंडमली जनरेट करना पड़ेगा, मैं किस रेंज से वैल्यू को एक्सट्रैक्ट करूँगा। वन टू थ्री मतलब मुझे वन टू थ्री चाहिए थे तो मैंने इंट रैंड थ्री किया। टू पॉइंट नाइन अगर वैल्यू आती है तो इसमें से इंटीजर पार्ट क्या होगा, इसका इंटीजर पार्ट टू होगा, प्लस वन करके थ्री हो जाएगा। तो इससे मेरे पास जो नंबर्स जनरेट होंगे int rand three plus one से मेरे पास वन टू थ्री जो है वो नंबर्स जनरेट होंगे आप लोगों के। जब ये तीन नंबर जनरेट होंगे तो इसमें रेंज में वैल्यू आ जाएगी। फॉर एग्जांपल सपोज करो रेंज में वैल्यू आती है टू, सही है। अब मुझे क्या करना है, अब सब यहाँ पे देखना, मैंने यहाँ पे बनाया केस अपना स्ट्रक्चर, इफ से भी कर सकते हो, इफ से भी कर सकते हो, केस ज़्यादा आसान है इसमें। केस ऑफ रेंज, रेंज का मैं केस बना रहा हूँ, सही है। हाँ मैं करके दिखाता हूँ ना। केस ऑफ रेंज नहीं बेटा Abdul Muzaffar, case of range, case of range करने के बाद अब मुझे नंबर्स जनरेट करने हैं, यहाँ पे देखना। पहला मैं वन का केस बना रहा हूँ। वन का केस मतलब, मतलब अगर वन जनरेट होता है रेंज के अंदर, वन जनरेट होता है तो मैं स्मॉल ए टू जेड की बात करता हूँ, सही है। मैं स्मॉल ए टू जेड की बात करता हूँ, जल्दी से इसको देखते हैं। Small A to Z ninety seven to one twenty two, मुझे रैंडमली नंबर्स जनरेट करने हैं 97 से 122 के दरमियान। ये चीज़ समझ आई सबको कि मुझे अगर स्मॉल ए से जेड तक की वैल्यू चाहिए तो मुझे 97 से 122 तक के दरमियान कोई नंबर जनरेट करना होगा। ये क्लियर है सबको? पहले इस चीज़ का बताओ मुझे, 97 से 122 तक के नंबर जनरेट करने होंगे अगर मुझे ए स्मॉल ए से जेड तक की वैल्यू चाहिए। तो जो भी नंबर जनरेट होगा उसको मैं सी एच आर करूंगा, ए एस की वैल्यू को सी एच आर करूंगा तो वो स्मॉल ए टू जेड तक की रेंज बन जाएगी, सही है। तो अब मैं क्या करूंगा भाई इसमें, अब मुझे ये सोचना है, अच्छा ज़रा देखते हैं। अच्छा अब मुझे ये सोचना है कि मैं ये 97 से 122 की कैसे करूंगा। बेटा C H R is a built in function which converts the A S की वैल्यू इनटू your character, सही। अब मुझे ये देखना है कि मैं 97 से 122 के दरमियान जो वो है, फॉर एग्जांपल आपका रेंज है, उसको कैसे मैं बनवा सकता हूँ। नहीं नहीं मैं बस अब देखो ज़रा इसको देखते हैं। यहाँ पे मैंने कहा इंट रैंडम, यहाँ पे क्या आना चाहिए इसके बारे में सोचो। पहले आइडेंटिफाई करो 122 और 97 में कितना डिफरेंस आ रहा है। 122 और 97 में कितना डिफरेंस आ रहा है, 25 का डिफरेंस है, ऐसे ही 25 का डिफरेंस है। अच्छा तो मुझे यहाँ पे क्या लेना पड़ेगा, मुझे यहाँ पे 26 लेना पड़ेगा, सही। यहाँ पे मैं क्या वैल्यू लूंगा, यहाँ पे मैं वैल्यू लूंगा 26। चलो अब 26 क्यों लूंगा, अब इसके बारे में सोचो, मैं 26 क्यों ले रहा हूँ। मैं इसलिए 26 ले रहा हूँ क्योंकि मेरे पास फाइनल आंसर क्या आ सकता है, 25.9, सही है। 25.9 अगर आता है तो मेरे पास उसका इंटीजर पार्ट क्या होगा, 25। अब उसके अंदर मुझे अपने पास 97 को प्लस करना है। अच्छा अब इसके बारे में देखते हैं, इसको मैं थोड़ा सा समझाता हूँ तुम लोगों को।
ठीक है मुझसे फिर तुम अब जो पिछली क्लास पहले देख लो फिर। मैं क्या बोलूँ? बता, बताया ना अहमद यहाँ पे देखो बताया ना उन्होंने। First range is A to Z small a to Z 97 to 122 सही है? तो मुझे क्या करना है? इस रेंज को ज़रा स्टडी करते हैं इस इस चीज़ को स्टडी करते हैं मेरे साथ ज़रा रुक जाओ। पहले मैं इस रेंज को समझाऊं तुम लोगों को। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करता हूँ इस चीज़ से मेरे पास सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू क्या आ सकती है? ज़ीरो यस या नो सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू जो मैंने अभी येलो के अंदर बॉक्स किया हुआ है प्लस नाइन्टी सेवन को छोड़ दो, सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू क्या आ सकती है? ज़ीरो आ सकती है? इंट रैंड ट्वेंटी सिक्स तो ज़ीरो पॉइंट वन अगर वैल्यू आती है तो उसका इंटीजर पार्ट क्या होगा? उसका इंटीजर पार्ट क्या होगा? अभी साथ, अभी सिर्फ़ इस फ़ंक्शन पे रहो, हम क्वेश्चन पे वापस आएँगे। सही है? मुझे बताओ इंट रैंड ट्वेंटी सिक्स पे क्या वैल्यू आएगी? इंट रैंड सिक्स पे क्या ट्वेंटी सिक्स पे क्या वैल्यू आएगी? ज़ीरो ज़ीरो सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू ज़ीरो होगी। प्लस नाइन्टी सेवन कर दो। प्लस नाइन्टी सेवन करो इसमें। आंसर बताओ, जल्दी जल्दी आंसर बताते रहो। तो मेरे पास जो स्मॉलेस्ट वैल्यू है, जो स्मॉलेस्ट वैल्यू है तो वो मेरे पास 97 बन रही है। अच्छा अब इसी जो येलो बॉक्स के अंदर मौजूद है, सही है? येलो बॉक्स के अंदर जो मौजूद है, इसका मैक्सिमम नंबर बताओ क्या आ सकता है? बिल्कुल मोहित, मैक्सिमम नंबर क्या आ सकता है? बेटा दानिया 26.9 नहीं आएगा 25.9 तक आ सकता है। तो उसका इंटीजर पॉइंट क्या होगा? 25 ऐसे ही है। इसका इंटीजर पार्ट 25.99 का इंटीजर पार्ट क्या होगा? 25 प्लस 97 आंसर क्या आएगा? 122 तो अब इससे एक तरीके से हमारे पास रेंज बन गई किस चीज़ की? 97 से 122 तक की। समझ आई सबको? अब फॉर एग्जांपल सपोज़ करो यहाँ पे नंबर जनरेट होता है 2.4 इसका इंटीजर पार्ट क्या होगा? 2.4 का इंटीजर पार्ट क्या होगा? टू होगा। Two plus ninety seven two plus ninety seven ninety nine तो एक मेरे पास रेंज सेट हो गई। किस चीज़ की रेंज सेट हो गई? 97 से 122 अब इसके बाद वाली तुम लोगों ने बतानी है। ये चीज़ अब दिमाग में पहले बैठा लो। अगर क्लियर नहीं है, मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। तो मुझे टू और थ्री की रेंज तुम लोगों ने खुद बतानी होगी। सही है? पहले इस चीज़ में रहो। चलो, अब ज़रा इसको मैं अपने पास वन के अंदर लिखूँ पहले। पहले तो मुझे एक रैंडम नंबर जनरेट करना है और उस चीज़ को जनरेट करके सी एच आर में कन्वर्ट करना है। अब फॉर एग्जांपल सपोज़ करो यहाँ से वैल्यू आती है जनरेट होके इंट रैंड ट्वेंटी सिक्स से वैल्यू आई zero zero plus ninety seven मेरे पास क्या वैल्यू आ गई? बिल्कुल अब्दुल्ला, ऐसे ही है। मोहित, मैं बताता हूँ तुम्हें। ज़ीरो प्लस नाइन्टी सेवन क्या वैल्यू आ गई? नाइन्टी सेवन अब अगर मैं कहूँ कि इस पे सी एच आर अप्लाई कर दो C H R ninety seven C H R ninety seven क्या होता है? सी एच आर एक ऐसा फ़ंक्शन है बिल्ट इन फ़ंक्शन है, जो कि एक ए एस की वैल्यू लेता है। Ninety seven is a S की value which is a small a बेटा ए एस की तो वो सी एच आर को फिर ए एस की में कन्वर्ट करता है ना। सी एच आर जो होता है वो ए एस की वैल्यू को करेक्टर में कन्वर्ट कर रहा होता है। यहाँ पे देखो 97 जो है स्मॉल ए होता है। तो यहाँ पे मेरे पास अगर मैं इस चीज़ को सी एच आर कर दूँगा तो मेरे पास स्मॉल ए जनरेट हो जाएगा, एक रैंडमली करेक्टर जनरेट हो चुका है। सही है? कोई मसला? बिल्कुल कर सकते हैं, मैं भी करके दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूँगा? यहाँ पे देखो अब। मैं यहाँ पे लिखूँगा करेक्टर जो रैंडमली जनरेट किया ना मैंने, उसको मैं नाम दे रहा हूँ character is equal to character is equal to C H R मैं सब चीज़ें एक ही लाइन के अंदर कर रहा हूँ। C H R int rand twenty six plus ninety seven इस तरीके से। ये हो गया मेरा पहली रेंज तैयार। अगर रेंज के अंदर वन आता तो मेरे पास ये चीज़ आउटपुट हो जाती। अब मैं टू के साथ देखो क्या करूँगा। Two character is equal to C H R int rand अब मैं यहाँ पे रुक रहा हूँ। अब मैं यहाँ पे रुक रहा हूँ। अच्छा अब मुझे ये बताओ सेकंड रेंज क्या है मेरी? A to Z A to Z capital A to Z और रेंज क्या बनानी है मुझे? Sixty five to ninety sixty five to ninety अगर मुझे सिक्सटी फाइव टू नाइन्टी करना है तो मुझे यहाँ पे क्या वैल्यू रखनी पड़ेगी प्लस क्या करवाना पड़ेगा? सोचो उसके बारे में, बेहतरीन। मुझे यहाँ पे वैल्यू ट्वेंटी सिक्स रखनी पड़ेगी प्लस सिक्सटी फाइव करवाना पड़ेगा। इस तरीके से होगा। प्लस सिक्सटी फाइव करवाना पड़ेगा। मोहित प्लस सिक्सटी फाइव होगा। पहले 97 से 122 बनानी थी तो मुझे यहाँ पे प्लस 97 करना पड़ा। फॉर एग्जांपल सपोज़ करो मेरे पास सबसे बेटा यहाँ पे देखो ना डिफरेंस देखो ना 90 और 65 में कितना डिफरेंस है? बेटा यार तुम्हें इसमें फात कैलकुलेटर चाहिए। थोड़ा सा डरो उस खुदा से यार। थोड़ा सा डर लो। 90 माइनस सिक्सटी फाइव क्या होता है? जैन डिफरेंस बताओ। जैन 90 माइनस सिक्सटी फाइव डिफरेंस क्या आ रहा है? देखो जरा तुम लोग बस हालत देखो थर्टी फाइव थर्टी या मेरे खुदा।
नाइन्टी माइनस सिक्सटी फाइव क्या होता है? ट्वेंटी फाइव होता है भाई। तो जब ट्वेंटी फाइव डिफरेंस है तो मुझे क्या करना पड़ेगा? ज़ीरो पॉइंट फाइव अगर वैल्यू आती है तो इसका इंटीजर पार्ट क्या होता है? Zero plus sixty five will give you the smallest value. अब अगर मैं बात करता हूँ ट्वेंटी फाइव पॉइंट नाइन नंबर आता है तो twenty five will be my integer part, twenty five plus sixty five will give you ninety, तो मैक्सिमम भी हो गया। सही है, तो ये एक तरीके से सेकंड रेंज भी बन गई। अब थर्ड की देखते हैं भाई, बिल्कुल वही ट्वेंटी सिक्स लिखा है। Zero to nine, zero to nine के लिए forty eight to fifty seven, सही है। अब मुझे कितनी रेंज बनानी है? Forty eight to fifty seven. अच्छा, अब इसके दो तरीके हो सकते हैं, क्योंकि ये तो नंबर्स हैं, सही है, क्योंकि ये नंबर्स हैं तुम इसको डायरेक्टली भी कर सकते हो, सही है, ये नंबर्स हैं, इनको डायरेक्टली भी आप लोग कर सकते हो। फॉर एग्जांपल करना चाहो तो ज़ीरो टू नाइन तक के अगर तुम लोगों ने नंबर बनाने तो किस तरीके से बनाओगे ये तुम लोगों को पता होना चाहिए, जो अभी हम लोगों ने ऊपर देखी कंडीशंस। लेकिन अगर तुम इसी तरीके से करना चाहो उसको वैसे भी कर सकते हो, लेकिन क्योंकि हम लोगों ने इसको किस फॉर्म में देना है आंसर, आंसर किस फॉर्म में देना है? करेक्टर फॉर्म में देना है, बेहतरीन। तो मैं क्या इस्तेमाल करूँगा, दोनों चीज़ कर सकते हो। नॉर्मल अगर नॉर्मल वो बनानी है तो नॉर्मल बना लो, नॉर्मल नहीं बनानी तो आप लोग इसमें डायरेक्टली सी एच आर का फंक्शन अप्लाई करके वो भी कर सकते हो। Forty eight to fifty seven मैं नॉर्मली करके दिखा देता हूँ। करेक्टर एस की का फंक्शन क्यों लगाओगे बेटा अहमद? हाँ ना, ज़ीरो टू नाइन इंटीजर है ना, तो उसको मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा किस चीज़ में, किस चीज़ में कन्वर्ट करना पड़ेगा? नम टू स्ट्रिंग, सही है, बेहतरीन। मुझे नम टू स्ट्रिंग करना पड़ेगा, नम टू स्ट्रिंग, हाँ ना, तो नम टू स्ट्रिंग क्या चीज़ रिटर्न करता है ये बताओ? करेक्टर रिटर्न करता है ना, करेक्टर भी कर सकता है, हाँ ना जैन। जो भी ज़ीरो टू नाइन तक में कोई नंबर जनरेट करो, ज़ीरो टू नाइन के दरमियान कोई नंबर जनरेट करो और उसको नम टू स्ट्रिंग कर दो, एक ही बात हो गई साला, एक ही चीज़ होती है स्ट्रिंग और करेक्टर। अगर एक सिंगल चीज स्ट्रिंग है, एक एक ऐसी स्ट्रिंग है जिसमें एक करेक्टर है, उसको चार कहते हैं, सही है। तो नम टू स्ट्रिंग जो है वो आपको एक चार भी रिटर्न कर रहा होता है। चलो, तो अब मुझे अगर जीरो से नाइन तक की रेंज बनानी है, तुम लोग बताओ क्या करना है। क्या मुझे जीरो टू नाइन की रेंज में प्लस वन करने की जरूरत होगी? क्या मुझे जीरो टू नाइन में प्लस वन करने की जरूरत होगी? नहीं। तो मैं क्या रेंज सेट करूंगा अपनी? रैंडम इंट रैंडम, बेहतरीन बेहतरीन, इंट रैंडम टेन, बस इतना सा काम था। तो नम टू स्ट्रिंग, इस चीज़ को जो भी नंबर जनरेट होगा उसको मैं नम टू स्ट्रिंग कर दूंगा। इंट रैंडम Ten that's it sir string में क्यों किया? बेटा कैरेक्टर देना है ना, चार रिटर्न करना है। इस, इस चीज़ को देखो। Sir why not plus one क्योंकि देखो अब मुझे वन से रेंज नहीं चाहिए मोहित। अब मुझे वन से नहीं चाहिए वन से नाइन तक की वैल्यूज़ नहीं चाहिए। मुझे कहाँ तक की वैल्यू चाहिए? मुझे चाहिए ज़ीरो से नाइन तक की वैल्यूज़ तो अगर ज़ीरो से नाइन तक की बात करें तो अगर ज़ीरो पॉइंट फाइव आता है, इसका integer part will be zero तो मेरे पास स्मॉलेस्ट वैल्यू तो मुझे ज़ीरो ही रखनी है प्लस नहीं करवाना है इसके अंदर। और अगर मैक्सिमम वैल्यू नाइन है तो अगर मैं यहाँ टेन रखूँगा तो मेरे पास वैल्यू नाइन पॉइंट नाइन नाइन आएगी तो इसका integer part will give you nine तो ज़ीरो से नाइन तक की रेंज बन गई। क्लियर हुआ मोहित ये? मोहित शेख। बिल्कुल जैन तो रैंड नाइन नहीं होगा। जैनब यहाँ पे देखो, अगर नाइन करोगे यहाँ पे, अगर यहाँ पे रैंड नाइन कर देते हैं तो मसला क्या आएगा? मैक्सिमम नंबर क्या आ सकता है? एट पॉइंट नाइन नाइन तो इसका integer part will give you eight जो कि गलत हो जाएगा। नाइन कभी होगा ही नहीं। तो उसके लिए मुझे यहाँ एक एक्स्ट्रा नंबर लेना पड़ेगा which is ten sir ten की जगह हम नाइन प्लस वन नहीं कर सकते। नहीं मुश्तबा, एक ही चीज़ नहीं हो गई। बेटा अगर नाइन प्लस वन कर दोगे तो ज़ीरो के अंदर तुम लोगों को मसला आ जाएगा ना। तो कभी ज़ीरो जनरेट ही नहीं होगा। हाँ अगर प्लस वन करेंगे तो फिर कभी ज़ीरो जनरेट नहीं होगा। सही है? तो मैंने अभी केस करके तीन अपनी रेंजेस को सेलेक्ट किया और इसको एंड केस कर देते हैं। एंड केस अभी मैं पूरे कोड को रन करके दिखाता हूँ, टेंशन नहीं लो। एंड केस करा एंड केस करने के बाद आपने यहाँ पे रिटर्न कर दिया अपना कैरेक्टर रिटर्न रिटर्न कैरेक्टर बेटा हमने जो रेंज सेट की है ना, हुजैफा, हमने जो रेंज सेट की है, उससे ये बता रहा है कि प्लस नाइन्टी सेवन वाली रेंज क्या हो गई? स्मॉल ए टू जी वाली। प्लस सिक्सटी फाइव वाली रेंज क्या हो गई? कैपिटल ए टू जी वाली। और ये इंट रैंड वाली जो है, वो ज़ीरो टू नाइन वाली रेंज हो गई। हमने जो range inside the condition set की है ना, उससे पता चल रहा है। बिल्कुल इफ़ से भी कर सकते हो इफ़ से भी कर सकते हो। If range is equal to one then character is equals to this. Else if range is equals to 2 character is equals to this. Else character is equals to num to string इस तरीके से होगा। Return character end function. That's it. ये हो गया आपका कोड कंप्लीट। चलो अब देखो, अब मैं इसको समझाता हूँ तुम लोग। जिस जिसके सर के ऊपर से गुजरी, अब इसको समझते हैं डिटेल में। एक मिनट देना यार, इसी चलो। So what is what is the syntax to make capital letter? U case, U case, lower case is for lower, uh, किसी भी चीज़ को लोअर केस करना है एल केस हो जाएगा, अपर केस करना है तो you case हो जाएगा। हाँ मैं समझा रहा हूँ।
नवीद बेटा रिकॉर्डिंग देखना अब तुम। चलो भाई, अब देखो, इस सवाल को फिर से देखते हैं, सब चीज़ों को समझते हैं, एक दफ़ा डिटेल में कोड को देख लो मेरे साथ। चलो भाई चलो भाई चलो भाई चलो भाई। बेटा लोअर केस जो है वो तो एक नाम होता है ना, एल केस जो है वो फ़ंक्शन का नाम है, मुश्तबा। लोअर केस तो वैसे इंग्लिश में बोलते हैं ना, L case is the function name. सही है, चलो अब यहाँ पे देखो भाई, अब हम लोगों ने क्या करना है, सवाल को ज़रा समझते हैं एक दफ़ा, फिर कोड को वापस जाके देखेंगे, ड्राई रन करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे, क्लास के बाद आप लोगों ने इसको फिर से अटेम्प्ट करना है। फहद बेहतरीन, बेहतरीन फहद। अब्दुल मोइज़ अभी फोकस, अभी फोकस। अच्छा देखो, आप लोगों ने कर सकते थे उबैद, कर सकते थे, बिल्कुल कर सकते थे। देखो अब आप लोगों ने देखो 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 फोकस फोकस फोकस। अब आप लोगों से वो कह रहा है एक सिंगल रैंडम करेक्टर आप लोगों ने जनरेट करके देना है उसको, और सिंगल रैंडम करेक्टर जो जनरेट करके देना है वो A to Z, small A to Z, capital A to Z and zero to nine तक की जो रेंज है उसके अंदर आप लोगों ने इसको जनरेट करके देना है। कोई एक करेक्टर चाहिए इसको, या तो ए टू जी स्मॉल या तो ए टू जी कैपिटल या तो जीरो टू नाइन, इन तीन में से कोई एक चीज़ चाहिए, और वो भी रैंडमली होगा। मतलब शायद ए वैल्यू रिटर्न कर दो या सी आ जाए कैपिटल सी, क्या कभी टू रिटर्न हो जाए, तो कोई भी रैंडम करेक्टर जनरेट करना है इसमें, सही है। तो अब मुझे इन तीनों रेंजेस को भी रैंडम करना होगा। तीन चीज़ों को रैंडम कैसे होगा, मैं इनको एक नंबर्स असाइन कर दी which is one two three, सही है। अब अगर मेरे पास रैंडमली जनरेट होता है वन, तो मैं ए टू जी वाली जो रेंज है, ए टू जी वाली जो रेंज होगी, इसमें से मैं नंबर को जनरेट करूंगा, सही है। अगर मेरे पास वन जनरेट होता है रैंडमली, तो मैं ये वाली कंडीशन को अप्लाई करके स्मॉल ए टू जी में से कोई भी रैंडमली नंबर को जनरेट करूंगा, ए एस की वैल्यू करूंगा, उसको सी एच आर कर दूंगा, मतलब उसको करेक्टर में कन्वर्ट कर दूंगा। फॉर एग्जाम्पल अब मेरे पास जनरेट होता है थ्री, तो अगर थ्री जनरेट होता है तो मैं जीरो टू नाइन की जो रेंज है, जो भी रेंज अभी हम लोगों ने नीचे बनाई थी, उसको मैं जनरेट करूंगा नंबर को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके उसको रिटर्न कर दूंगा। इस तरीके से ये काम हो रहा था, सही है। अब मैंने यहाँ पर रेंजेस देखी, 97 टू 122, 65 टू 90, 48 टू 57, ये एस की के रेंजेस हैं। अगर मुझे ए टू जेड तक का करेक्टर चाहिए तो मुझे 97 टू 122 की रेंज को में से कोई एक नंबर जनरेट करना है। 98 करूंगा तो मेरे पास क्या नंबर आएगा, मेरे पास आएगा स्मॉल बी, इसको मैं सी एच आर कर दूंगा। सी एच आर एक ऐसा बिल्ट इन फंक्शन है जो कि एक ए एस की वैल्यू को लेता है और उसको कन्वर्ट करता है इनटू your character. अच्छा, इसमें पैरामीटर का कहीं वर्ड इस्तेमाल हुआ है सालार? कहीं पे भी पैरामीटर का अल्फाज इस्तेमाल हुआ है कहीं पे भी नहीं, तो बस बात खत्म।
You not suppose to use it at all सही है? तो अब आपने क्या किया, एक रैंडमली ये पहले 98 जो है इसको हम जनरेट करवाएँगे। कैसे करवाएँगे? अगर फॉर एग्जांपल यहाँ से तीन में से नंबर वन आ जाता है तो मैंने केस बनाया है कि अगर वन आ रहा है रेंज की जो वैल्यू वन है तो मुझे इसमें से कोई वैल्यू को जनरेट करवा के उसको सी एच आर करके रिटर्न करवाना है। अगर थ्री आ रहा है तो मुझे ज़ीरो टू नाइन में से वैल्यू को जनरेट करवा के प्रिंट रिटर्न करवाना है। अगर टू आ रहा है तो कैपिटल ए टू जेड में से सिक्सटी फाइव टू नाइन्टी में से कोई एक रैंडम नंबर जनरेट करवाऊंगा। फॉर एग्जाम्पल सिक्सटी एट आता है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, सिक्सटी एट को मुझे सी एच आर करना पड़ेगा और ए टू जी में से कन्वर्ट हो जाएगा मेरे पास। सही है? ये एक मॉड्यूल था बेटा, सात सात मार्क का ही होगा तकरीबन। सही है? Sir what was your thinking behind choosing the difference and then adding it to the rand function? Like ये इस रेंज की बात कर रहे हो मोहित, कि मैंने ये इंट रैंड की रेंज कैसे बनाई, इस चीज़ की बात कर रहा हूँ। इसकी जो लॉजिक है, लॉजिक वो है, आप लोग जब इसकी रेंज बनाने जाते हो ना, कि मुझे ये कैसे पता चला, अच्छा सवाल है, चलो अच्छा सवाल था तुम्हारा ये, कि मुझे ये कैसे पता चला कि मैं इंट रैंड करके प्लस नाइन्टी सेवन करूंगा, कैसे पता चला मुझे? देखो इसका बहुत आसान सा सोल्यूशन है। देखो हमेशा जो फर्स्ट नंबर है ना, मुझे कुछ चीज़ें पता थी इसके बारे में कि मेरे पास जो फर्स्ट नंबर होगा वो 97 होना चाहिए। तो अगर मुझे फर्स्ट नंबर 97 जनरेट करवाना है और रैंडम का फंक्शन जो होता है वो हमेशा जीरो से स्टार्ट होता है, सही है, तो मुझे कितना प्लस करना पड़ेगा कि मेरे पास 97 नंबर आए? तो ईजी था, तो जीरो जब सबसे स्मॉलेस्ट नंबर जीरो आ रहा है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, उसको प्लस करके प्लस 97, ताकि मेरे पास सबसे स्मॉलेस्ट नंबर आ जाए। तो फिर वन आएगी वैल्यू, तो फिर प्लस 97 मतलब 98 हो जाएगा। तो इस तरीके से मैंने अपनी थिंकिंग को सोचा था, सही है। और इन दोनों का जो डिफरेंस है वो 197 के अंदर अगर मैं मैक्सिमम 25 को ऐड करता हूँ तो वो 122 जाएगा। तो मुझे, मेरे पास जो यहाँ पे मुझे रैंडमली नंबर लिखना है ना, वो 25 से ज़्यादा जनरेट ना करके दे मुझे, सही, 25 से ज़्यादा नहीं चाहिए मुझे, 25.9 दे दे, ताकि मेरे पास मैक्सिमम नंबर जो वो 25 आए, ताकि 25 और 97 को जब ऐड किया जाएगा तो वो 120 से ज़्यादा कभी भी नहीं होना चाहिए, सही है। अच्छा, मैंने इसमें if condition क्यों नहीं यूज़ की? अच्छा सवाल। देखो if condition मैंने इसलिए यूज, यूज़ नहीं की क्योंकि ये एक ही करेक्टर है, ये वन टू थ्री जो है ये तीनों एक ही वेरिएबल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, which is range. मतलब रेंज के अंदर वन भी आ सकता है, रेंज के अंदर if condition, range के अंदर टू और रेंज के अंदर ही थ्री, मतलब तीनों इफ की कंडीशन अगर इफ इस्तेमाल करता तो तीनों इफ की कंडीशन में एक ही चीज को कंपेयर कर रहे होते। If range is equal to one, if range is equal to two, if range is equal to three. तो जब भी एक, एक ही वेरिएबल अलग अलग उस सिनेरियोज में जज हो रहा होता है, टेस्ट हो रहा होता है, कंपेयर किया जा रहा होता है, तो उसमें सबसे बेस्ट ऑप्शन is case. कोई एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं है उसके। If you want to use if then else you can do that as well, सही है। If range is equal to one then A to Z small वाली, सही है।
आलियन कुछ नहीं कह सकते। कुछ नहीं कह सकते। बस इस चीज़ से, इस सवाल से तुम लोगों ने क्या सीखा? इस सवाल से ये चीज़ तुम लोगों को समझ आनी चाहिए कि अगर ऐसी कोई रेंज दे दे हमें, कोई रैंडमली कोई एक ऐसी रेंज दे दे तो उसमें कैसे अपना दिमाग इस्तेमाल करना है। सही है, ज़रूरी नहीं है कि ये सेम टू सेम सवाल आ जाए। लेकिन इस सवाल से प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स में क्या इजाफा किया अपना? इस चीज़ को ये मेन चीज़ होती है तुम लोगों के लिए कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि भाई ये 97 टू 122 में से मैं रैंडमली नंबर को कैसे जनरेट कर रहा हूँ, ये तुम लोग अब सोचने की ज़रूरत नहीं पड़े इसमें। सही है? बिल्कुल, उबैद के ज़्यादा एफिशिएंट होगा। तो अपनी जब क्वेश्चन को सॉल्व किया करो, इस जहन में ये चीज़ जहन में नहीं होनी चाहिए तुम लोगों के कि सेम सवाल आएगा। सेम सवाल नहीं आएगा। इसमें से सीखो, इस सवाल में से सीखो कि मुझे प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स में क्या इजाफा हो रहा है। तो अगर तुम लोगों ने पहली मेरी जो प्रॉब्लम सॉल्विंग की क्लास हुई थी, सबसे पहली जिसमें हमने डिस्कस किया था तो उसके अंदर मैंने यही बोला था तुम लोगों को कि हर कोड में अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स की नॉलेज को इंक्रीज किया करो। कि ये नहीं करो कि भाई हम लोगों ने कोड सॉल्व हो गया, आंसर आ गया, मैच हो गया मेरा मार्क्स स्कीम से। नहीं, गलत सोल्यूशन आप लोगों का। सही है? सर मुझे प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स आ गई है, लेकिन बेटा आलियान उसकी प्रैक्टिस करनी फिर आपको। चलो आगे देखते हैं भाई। मैंने ये सीख लिया कि 97 से 122 तक की रेंज बनानी होती तो मुझे क्या करना पड़ता है। अब देखो मेरे कोड को भाई, मैंने एक यहाँ पे वेरिएबल बनाया रेंज के नाम से, जिसमें मैंने वन टू थ्री इन तीन में से कोई एक रैंडमली जनरेट करवाया है। फॉर एग्जांपल सपोज करते हैं अभी टू जनरेट हुआ है यहाँ पे, तो रेंज की वैल्यू इज़ टू. तो केस ऑफ रेंज बनाया हमने कि अगर वन को देखेंगे क्या टू वन के बराबर है, नहीं है। अब मुझे सेकंड पर आ जाऊंगा, मैं सेकंड पे आने के बाद क्या करूंगा, character is equals to C H R int rand twenty six plus sixty five. Twenty six plus sixty five मतलब मैंने इस रेंज को सेलेक्ट किया हुआ है, सिक्सटी फाइव टू नाइनटी की रेंज है। और फॉर एग्जांपल सपोज करो रैंडम फंक्शन जनरेट होता है सिक्स सेवेंटी टू कर लो, सही, सेवेंटी टू जनरेट हो रहा है यहाँ पे, प्लस सिक्सटी फाइव करने के बाद सेवेंटी टू जनरेट हो रहा है। और अब सी एच आर अप्लाई करो, C H R seventy two क्या होता है, आइडेंटिफाई करो सब, C H R seventy two क्या होता है, C H R seventy two क्या होता है, सब आइडेंटिफाई करें। सिक्सटी फाइव, जल्दी जल्दी ऐड करते चले जाओ। C H R seventy two की वैल्यू बताओ सब मुझे। बेटा कैपिटल है ये उबैद, कैपिटल है, तो कैपिटल जी वैल्यू आ रही है सबकी। A B C D E F G H, sixty five, sixty six, sixty seven, sixty eight, sixty nine, seventy, seventy one, seventy two. H value आ रही है भाई, क्या हो गया? जी कौन बोल रहा था?
हाँ दो गई। मैं पूछ रहा था, मैं तो मैंने तो कुछ नहीं बोला भाई। तो मेरे पास वैल्यू क्या आ रही है? एच तो कभी भी दिमाग में नहीं करना। क्या सीखा इससे? दिमाग में नहीं करना। कर लो कुछ एक्स्ट्रा वर्किंग तो कोई मसला नहीं हो जाएगा तुम लोगों के मार्क्स ही बचेंगे। चलो सेवेंटी टू के मेरे पास वैल्यू आ रही है एच तो कैरेक्टर में क्या वैल्यू आ गई? एच एक स्ट्रिंग फॉर्मेट में कैरेक्टर फॉर्मेट में। अच्छा रिटर्न कैरेक्टर मतलब रिटर्न एच एच रिटर्न हो जाएगा, मेरे पास रैंडमली नंबर जनरेट हो गया था। चलो, अब फॉर एग्जांपल सपोज़ करो फिर से कोड का रन करते हैं। चलो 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 चलो, फिर से कोड को रन करते हैं। अब मेरे पास मैंने रैंडमली रैंडम चार को कॉल किया, अब रेंज के अंदर वैल्यू आ गई थ्री सही है? रेंज के अंदर वैल्यू आ गई अब थ्री तो केस ऑफ़ रेंज वन नहीं है टू नहीं है थ्री पर है हम लोग भाई मौजूद। नम टू स्ट्रिंग करना है किस चीज़ को? Int rand ten int rand ten का मतलब क्या है कि ज़ीरो से नाइन तक के नंबर जनरेट होंगे इसमें। सात अभी नहीं, सात अभी नहीं। बिल्कुल करना है अब्दुल्ला, इसके बाद एक और सवाल है। तो इंट रैंड टेन करो भाई सपोज़ करो मेरे पास सेवन जनरेट हो रहा है। नम टू स्ट्रिंग सेवन को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करो तो कोटेशन मार्क्स लग जाएँगे। इसको रिटर्न कर दो सेवन कोटेशन मार्क्स के साथ रिटर्न हो चुका। इस तरीके से काम कर रहे हैं, बाकी टू को भी सेम तरीके से हम लोगों का कोड काम करेगा। तो ये कोड था भाई आप लोगों का। सही जी, इस कोड को सब गौर से देख लो, सुकून से देख लो। और मैं कोशिश करूँगा कि इसकी वर्किंग जो है वो भी आप लोगों को मैं प्रोवाइड कर दूँ नोट्स के अंदर ही। मार्क्सिंग तो है, लेकिन ये वाली जो मेरी वर्किंग है वो भी आपको मिल जाएगी। सही है? अदर मोइज अभी नहीं कर सकते। अभी जो आज की क्लास है उसके मुताबिक चलेंगे, बाकी देखता हूँ। नवीद डिपेंड्स अगर आप लोगों ने लोअर केस का इस्तेमाल करना चाहो, हर देखो, हर प्रॉब्लम को सॉल्व करने का हर स्टूडेंट का डिफरेंट अप्रोच होती है। आज मैं ये चीज़ दिखाऊँगा तुम लोगों को। ठीक है जी? ज़ीरो से टू कर देते हैं प्लस प्लस वन करना पड़ता रेंज को। प्लस वन नहीं करना पड़ता रेंज को। बेटा साला नहीं नहीं करना पड़ेगा। अच्छा सही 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 कह रहे हो साला, ठीक है ठीक है, अच्छी अच्छी थिंकिंग है। सर अभी डूइंग वन मोर क्वेश्चन बिल्कुल करना है, बिल्कुल उबैद और ज़रूरी क्वेश्चन है। अच्छा यहाँ पे मैंने आप लोगों की वो डाली हुई है आ, इसकी एम एस तो आप लोग वहाँ से देख सकते हो लेकिन मैं अपनी वर्किंग भी डाल दूँगा। Let me pause the recording और दूसरे मुझे फ़ाइल अपलोड करनी है एक मिनट दे दो मुझे। सी एच आर ऑलवेज गिव्स नहीं C H R takes any value और उसको करेक्टर में कन्वर्ट करता है। मतलब अगर 97 लोगे ना तो ज़रूरी नहीं है कि कैपिटल ए टू जेड हो। ए एस की जो है वो स्मॉल करेक्टर्स भी हो सकते हैं बी सी इस तरीके से भी काम करते हैं नवीद। सही है क्लियर है नवीद? चलो let me do आज हमने एक सवाल और करना है। आज प्रॉब्लम सॉल्विंग के सेशन है, एक मिनट रुकना। अच्छा भाई, हाँ वो ज़रूर देखना अभी। अच्छा अब हम लोगों ने ज़रा अब सेशन फाइव आप लोगों का स्टार्ट हो रहा है। ये जो अभी सवाल किया है वो सेशन फोर का था मतलब कल का था। तो आज हम इसको ज़रा देखेंगे। अब आप लोगों की एक क्लास इसके अलावा मैं और लूँगा, दो क्लासेस, एक या दो क्लासेस और होंगी प्रॉब्लम सॉल्विंग से रिलेटेड। अच्छा प्रॉब्लम सॉल्विंग से रिलेटेड क्या मतलब क्या है इससे भाई मेरा? हर चीज़ में ही प्रॉब्लम सॉल्विंग हो रही है, लेकिन अब जो है देखो पहले जो सवाल आते थे आप लोगों के नाइन सिक्स जीरो एट के अंदर, वो तीन उसमें डिवाइड होते थे आप लोगों के। पहला सवाल डिवाइड होता था एरेज के अंदर, सही है? एरेज का एक सवाल हो गया, फाइल्स का एक सवाल हो गया, और तीसरा सवाल आता था एक्सट्रैक्शन से रिलेटेड, इन सब चीज़ों से रिलेटेड, स्ट्रिंग मैनिपुलेशन से रिलेटेड आप लोगों का सवाल आता था, सही है? तो ये तीन सिनेरियोज थे हमारे पास। अब जो है, और थ्योरी के क्वेश्चंस होते थे, लेकिन अब जो है उन्होंने एक सवाल मैं नोटिस मैंने ये किया है, अभी जो 9618 का पैटर्न है, तो इसमें क्वेश्चन नंबर फाइव जो होता है, फाइव और सिक्स जो होता है, वो प्रॉपर मॉड्यूल को क्वेश्चन नहीं होता है, सही है? जो क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स है ना, अब जो नाइन सिक्स वन एट का पैटर्न है उसके मुताबिक, ऑल्दो कोई पैटर्न नहीं है, लेकिन मैंने नोटिस किया है ये कि अब जो है वो एक एक सवाल देने लग गया है, वो मॉड्यूलर बेस्ड सवाल नहीं होता है, मतलब प्रॉपर मॉड्यूल्स नहीं होते, प्रॉपर प्रोग्राम नहीं होता है। जैसे एट क्वेश्चन नंबर एट होता है ना आप लोगों का, जो लास्ट क्वेश्चन होता है जिसमें प्रॉपर तीन अलग अलग मॉड्यूल्स के कोड्स वो बनवाता है आप लोगों से, वैसा सवाल नहीं होता ये वाला जो प्रॉब्लम सॉल्विंग के जो हम अभी सवाल कर रहे हैं, ये एक इंडिविजुअल क्वेश्चन होता है, सही है? और इंडिविजुअल क्वेश्चन आसान क्वेश्चन होता है बिल्कुल, बस सोचना ज्यादा होता है इसमें आपको, सही है? इसकी अप्रोच उसने चेंज कर दी है। जैसे अभी एक सवाल आप लोगों को याद हो कि फॉर एग्जांपल जो अभी उसने रिसेंट पूछा है कि लेफ्ट और राइट के फंक्शंस को इस्तेमाल करके मिड का फंक्शन बनाओ, तो ये एक इंडिविजुअल क्वेश्चन था, सही है? अब दो तीन सवाल इसके और, जैसे अभी ये वाला सवाल है पैलिंड्रोम का, ये भी एक डिफरेंट अप्रोच है, दिमाग इस्तेमाल करना है और डिफरेंट एक अप्रोच है, सही है? लॉजिक वही है सारे, एक फैक्टोरियल वाला क्वेश्चन है बिल्कुल, और एक सवाल है आप लोगों का जो मैंने नोटिस किया है, जो वन हंड्रेड से टू हंड्रेड की रेंज के अंदर जितने भी numbers seven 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 से एंड हो रहे हैं, उन सबको आपने प्रिंट करना है, सही है? तो ये सब क्या है, ये सवाल कोई अब टॉपिक से रिलेटेड नहीं है। टॉपिक मतलब जो पहले आते थे टॉपिक जो डिवाइड हुए थे एरे फाइल्स या स्ट्रिंग मैनिपुलेशन, तो उनसे एक पूरा प्रॉपर मॉड्यूल क्वेश्चन नहीं है। ये क्या है, ये सोचने का क्वेश्चन है। मार्क्स इतने ज्यादा भी नहीं है इसके, पांच से छह मार्क का सवाल होता है ये, और एक ही इंडिविजुअल क्वेश्चन होता है, सही है? तो इसमें आपको सोचना पड़ेगा। तो आज एक वही सेशन, अभी सेशन फाइव जो है, आज का सेशन फाइव और सेशन सिक्स, ये दोनों जो है इन्हीं पे बेस करेंगे आप लोगों के सोचने के ऊपर कि कैसे सोचते हैं, किसी प्रॉब्लम को कैसे जज करते हैं। और आज मैं दिखाऊंगा कि मैं बिल्कुल मार्क्स स्कीम से ऑपोजिट चलूंगा। मार्क्स स्कीम को मैं देखना भी नहीं है, मार्क्स स्कीम को पहले देखेंगे हम लोग और उसके बिल्कुल ऑपोजिट चलेंगे, क्योंकि मार्क्स स्कीम में अभी मैं सवाल दिखाता हूँ पहले आप लोगों को। चलो आज का जो क्वेश्चन है वो आप लोगों का है, ये पैलिंड्रोम का क्वेश्चन है। किसी को अगर ये नाम भी पहली दफ़ा सुन रहे हो ना, कोई ऐसे मसले वाली बात नहीं, मैंने भी पहली दफ़ा नाम सुना था, कोई टेंशन की बात ही नहीं है इसके अंदर। और लॉजिक इंतहा से ज़्यादा आसान है अगर थोड़ा बहुत फोकस करो तो मेरे साथ। चलो भाई, अच्छा पहले सवाल को पढ़ते हैं, सवाल को पढ़ने के बाद फिर मार्क्स स्कीम पे जाएंगे।
अच्छा जी, अब वो कह रहे हैं a string is a palindrome एक स्ट्रिंग जो होती है is a palindrome palindrome क्या होता है हमें नहीं पता। If it reads अब जो भी ऐसे टेढ़े सवाल होंगे उसकी डिस्क्रिप्शन दी हुई होगी। If it reads the same forwards as backwards सही है? If it reads same forwards as backwards क्या मतलब है भाई? नहीं समझ आया। एग्ज़ाम्पल समझ लेते हैं कि भाई हमें समझ ही नहीं आया अज्यूम कर लेते हैं, ये चीज़ समझ नहीं है कि read same forwards as backwards क्या मतलब है? नहीं समझ आया। आप देखते हैं इसको। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं कहूँ आप लोगों से, इन्होंने एग्जाम्पल्स दी हुई हैं आप लोगों को समझाने के लिए। अगर यहाँ पे वैल्यू है, इस तरीके से लिखा हुआ है रेस कार, अगर मैं इसको फॉरवर्ड वे में पढ़ता हूँ तो उसको क्या पढ़ा जाएगा भाई? क्या पढ़ा जाएगा इसको? क्या पढ़ेंगे? रेस कार बोलेंगे। अगर मैं इसको बैकवर्ड पढ़ता हूँ R A C E C A R तो फिर भी इसको रे, रेस कार ही पढ़ेंगे। ऐसी स्ट्रिंग्स जिनको आप फॉरवर्ड पढ़ो या बैकवर्ड पढ़ो तो वो दोनों सेम ही होती हैं। सही है? अगर उनको फॉरवर्ड पढ़ो या बैकवर्ड पढ़ो वो सेम ही होती हैं। उसको हम लोग क्या कहते हैं? पैलिंड्रोम। और एग्जाम्पल देखते हैं। अगर यहाँ पे एग्जाम्पल लिखी हुई है मैडम मैडम भाई हमारी, अगर इसका फॉरवर्ड रीड करते हैं M A D A M तो सेम है। बैकवर्ड रीड करते हैं M A D A M तो सेम है। सही है? कोई और वैल्यू ले लो जैसे आर, तो क्या ये पैलिंड्रोम है? जवाब है नहीं। अगर इसको तुम लोग ए आर ई पढ़ो तो आर बनता है और ई आर ए पढ़ो तो एक डिफरेंट वर्ड बन जाता है, एरा। सही है? तो गलत हो गया भाई, ये पैलिंड्रोम नहीं है। तो मुझे आइडेंटिफाई करना है जो भी स्ट्रिंग वैल्यू दी जाएगी आप लोगों को कि वो पैलिंड्रोम है या नहीं। बिल्कुल अच्छी एग्जांपल है आई, सही है, आई देख लो। तो ई वाई ई पढ़ो, दिस इज ऑल्सो आई, और ऑपोजिट बैकवर्ड्स में पढ़ो ई वाई ई, वो भी सही है। तो ये सब क्या है आपकी पैलिंड्रोम्स की एग्जांपल्स हैं। ये मेरा कॉन्सेप्ट कैसे क्लियर हुआ? मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ बाय सीइंग द एग्जांपल्स। चलो, तो अगर मैं कहूँ, अगर मैं इस स्ट्रिंग को फॉरवर्ड रीड करूँ वो मेरे बराबर होगी बैकवर्ड स्ट्रिंग के साथ, क्या ये कह सकते हैं? क्या ये कह सकते हैं कि फॉरवर्ड रीड करो वो बराबर होगी बैकवर्ड उसके साथ, बैकवर्ड स्ट्रिंग, मतलब अगर मैं इस तरीके से लिखूं ये दोनों सेम है, क्या ये कह सकते हैं? मतलब इन दोनों को अपर केस कर दूँगा मैं, दोनों को अपर केस कर देंगे, इसको भी अपर केस कर दो, you case कर दो, और इसको भी you case कर दो, तो मेरे पास क्या आंसर है इसका सेम आ जाएगा, बिल्कुल मेरी कंडीशन ट्रू हो जाएगी। चलो एक बेसिक मैंने वो ली है अभी, सवाल को पढ़ के अपनी अंडरस्टैंडिंग क्रिएट की है। एक तो तरीका ये भी है कि अभी जैसे मैंने करके बताया, लेकिन एक तरीका ये भी हो सकता है कि पहले कैरेक्टर को लो, दूसरे कैरेक्टर को लो, आखिरी कैरेक्टर को लो, कंपेयर करवाओ, सेम है।
फिर ए को लो ए को लो, फिर सेम है, फिर सी को लो सी को लो सेम है, और फिर आखिरी जो मिड वाला एक नंबर बचता है आप लोगों का। चलो उसके दो तीन तरीके हैं। अब मुझे जो तुम लोगों को समझाना है, अब वो क्या कह रहे हैं upper case and lower case character needs to be treated same सही है? वो क्या कहना चाह रहे हैं upper case characters and lower case characters need to be treated same same treat करना है उनको आपने। मतलब अगर स्मॉल are है, वो कैपिटल आर के बराबर है, लेकिन ये कब होगा जब मैं दोनों पे अपर केस अप्लाई करूँगा। दोनों को मुझे अपर केस करना पड़ेगा ताकि मैं उसकी कंडीशन को ट्रू कर सकूँ। For example A is equal to A small a capital A is equal to small a ठीक है भाई, अच्छी खासी चीज़ें समझ आ गई मुझे। अब वो क्या कह रहे हैं? लोअर केस भी कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। दिमाग इस्तेमाल करो तो लोअर केस भी किया जा सकता है, कोई मसला नहीं। Will take a string parameter उन्होंने क्या कहा हम लोगों को? बिल्कुल बेहतरीन अब्दुल्ला। अब मैंने क्या कहा? Will take a string parameter, the function will return true if the string is palindrome and will return false if the string is not a palindrome. चलो, अब देखो, मैंने अपनी एक अंडरस्टैंडिंग बिल्ड की है यहाँ पे कि अगर मैं एक एक करके करेक्टर को एक्सट्रैक्ट करता जाऊँ ऑपोजिट इंडेक्स के साथ, एक नई, एक एम्प्टी स्ट्रिंग बना ली मैंने, ऑपोजिट इंडेक्स के साथ मैंने एक्सट्रैक्ट किया, आर को यहाँ डाल दिया, फिर ए को एक्सट्रैक्ट किया, कंकैटिनेट कर दिया, फिर सी को कंकैटिनेट कर दिया, फिर ई को फिर कंकैटिनेट कर दिया, फिर सी को फिर कंकैटिनेट कर दिया, फिर ए को फिर कंकैटिनेट कर दिया, फिर आर को फिर कंकैटिनेट कर दिया। मेरे पास एक पूरी स्ट्रिंग तैयार होगी। इसको अपर केस करो, इसको अपर केस करो, कंपेयर करवा दो। ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग बनाई है। कोड कैसे करेंगे मुझे नहीं समझ आया अभी कि मैं ये ऑपोजिट इंडेक्स कैसे चलाऊंगा, मुझे नहीं समझ आया। मुझे एक चीज पता है कि अगर मुझे एक एक करेक्टर को स्टार्टिंग से एक्सट्रैक्ट करना होता है तो मैं क्या करता हूँ? एक एक करेक्टर को अगर मुझे स्टार्टिंग से एक्सट्रैक्ट करना होता है तो मैं क्या करता हूँ? फॉर का लूप, फॉर का loop mid index comma one, ऐसे ही है। यही लॉजिक थी, यही मेरे पास अभी लॉजिकल थिंकिंग, मेरी जो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स है वो मुझे यही बताती है कि अगर आपने एक करेक्टर को एक्सट्रैक्ट करना है तो आप क्या करते हो, आप बोलते हो कि for length of in string, for one to length of in string, mid index, mid string index comma one, ऐसे ही करते हैं। लेकिन अब मुझे यहाँ पे, अब मैं अपनी जो आ, अगर मुझे लास्ट करेक्टर से स्टार्ट करना है और सब्ट्रैक्शन करनी है तो मैं क्या करूंगा, अब मुझे इसके बारे में सोचना है। चलो let me start with the code. अच्छा ये कोड मेरे पास बना हुआ नहीं है, मतलब ये कोड मैंने अभी तक बनाया नहीं है। मार्क स्कीम जो है वो बिल्कुल अलग है और मार्क स्कीम गलत हो जाती है कुछ सिनेरियोज में ना, तो हम मार्क स्कीम गलत मार्क स्कीम है ये, इसके एक सही तरीका हम लोग अपनी अप्रोच खुद बनाएंगे। सही है, मार्क स्कीम जो इसकी गलत है वो मैं बताऊंगा कि क्यों गलत है। चलो सबसे पहली चीज देखी मैंने, is function फ़ंक्शन क्रिएट करना है इस पैलिंड्रोम के नाम से। सर लूप को ऑपरेट कर दें। मैं बताता हूँ, मोहित मैं बताता हूँ। फ़ंक्शन इज़ यार स्टेप वाले कॉन्सेप्ट में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं तो मैं अवॉइड करता हूँ इसको। पैलिंड्रोम और उसके बाद यहाँ पे क्या आएगी भाई? एक स्ट्रिंग तो कर लेते हैं इस पैलिंड्रोम टेक्स्ट कर दें इसको। टेक्स्ट कॉलन स्ट्रिंग कर देते हैं। सही? अभी फ़िलहाल के लिए। रिटर्न्स नहीं, मैं स्टेप इस्तेमाल नहीं करता हूँ। रिटर्न बुलियन चलो, ये मैंने हेडर बना लिया। हेडर बनाने का मैंने दो लाइनें छोड़ दी फॉर your declaration अभी नहीं साला, अभी नहीं। समझा दूँगा लेकिन अभी नहीं। इस अप्रोच में नहीं। चलो, अब मैंने कहा मैं फॉर का लूप अप्लाई करता हूँ। For index index is equal to one to length of in string length of text. सही? For index equal to one to length of text. अच्छा अब मुझे कुछ चीज़ें समझनी है। मुझे एक एग्ज़ाम्पल देखनी पड़ेगी ताकि मैं इस एग्ज़ाम्पल को देखते हुए अपनी ये रेंज सेट कर सकूँ। मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने अपने पास एग्ज़ाम्पल लिखी। मैं अब लॉजिकल थिंकिंग कर रहा हूँ कि मुझे कैसे आखिरी कैरेक्टर से एक्सट्रैक्ट करना है। R A C E C A R मुझे आखिरी कैरेक्टर से एक्सट्रैक्ट करना है तो मैंने इनको नंबर्स दिए। मैं अब समझने की कोशिश कर रहा हूँ कि मैं ये कैसे बनाऊँगा। मुझे इतना तो पता है कि मैंने करना होगा सी एच आर के नाम से मैं वो बना रहा हूँ। सी एच आर के नाम से वेरिएबल बना रहे हैं। सी एच आर के नाम से वेरिएबल बना रहे हैं। और उसके अंदर मुझे क्या करना पड़ेगा? मिड का फ़ंक्शन अप्लाई करना होगा। बेटा अयान, अभी यहाँ पे देखो। मिड का फ़ंक्शन अप्लाई करना होगा। मैं एक काम कर रहा हूँ कि मेरे पास यहाँ पे एक एम्प्टी स्ट्रिंग मौजूद है। सही है? ये एम्प्टी एक स्ट्रिंग मैंने यहाँ पे बना ली। एम्प्टी एक एम्प्टी स्ट्रिंग है, इसके अंदर मैं कंकैटिनेट करवाता जाऊँगा। सही है? एक एम्प्टी स्ट्रिंग है, मुझे इसके अंदर कंकैटिनेट करवाना है। अच्छा C H R mid text अच्छा अब इसके बाद क्या करते हैं? मिड के अंदर क्या चीज़ आती है? जो करेक्टर आप लोगों ने चूज़ करना है। आपने किस करेक्टर को चूज़ करना है और कॉमा वन ये तो मुझे पता है कि कॉमा वन आएगा, कि एक करेक्टर को एक्सट्रैक्ट करना है तो कॉमा वन आएगा। लेकिन अब ये चीज़ आइडेंटिफाई करो, मुझे लास्ट वाला नंबर चाहिए। मुझे क्या चाहिए? मुझे लास्ट वाला नंबर चाहिए।
सोचो लास्ट लास्ट नंबर कैसे आ सकता है मेरे पास? लास्ट नंबर की वैल्यू क्या है? One two three four five six seven seven कैसे आएगा मेरे पास? सोचो इसके बारे में। सोचो। सेवन कैसे आएगा मेरे पास? लेंथ ऑफ़ इन स्ट्रिंग से, ऐसे ही है लेंथ ऑफ़ इन स्ट्रिंग से। तो मैं अगर यहाँ पे एक वो बनाऊँ I N के नाम से एक वेरिएबल बना रहा हूँ मैं। I N के नाम से मैंने एक वेरिएबल बनाया जो कि बेसिकली क्या चीज़ रिप्रेजेंट कर रहा है? Length of in string length of text I mean अच्छा अब मुझे ये बताओ, मुझे ये बताओ सब गौर से सुनना कि मैं इसको लूप के अंदर कैसे करूँगा? मुझे डिक्रीमेंट करना है, मुझे पहले सेवन चाहिए, फिर सेवन के बाद मुझे सिक्स चाहिए मतलब सेवन माइनस वन करूँगा तो सिक्स आ जाए, फिर सेवन माइनस टू करूँगा तो फाइव आ जाए, फिर सेवन माइनस थ्री करूँगा तो फोर आ जाए, सेवन माइनस इस तरीके से चल रहा हूँ। तो ये मुझे डिक्रीमेंटेशन करनी है, सेवन जाऊँ फिर सिक्स पे जाऊँ, मतलब एक ऐसा वेरिएबल है जो कि इंक्रीमेंट होता जाएगा और वो सब्ट्रैक्ट होता चला जाएगा। बेहतरीन बेहतरीन। तो मैं I N के नाम से जो मैंने वो बनाया ना, तो मैं इसमें प्लस वन कर दूँगा। क्यों प्लस वन किया मैंने? मैंने ये प्लस वन क्यों किया है? मैंने प्लस वन इसलिए किया है क्योंकि मेरे पास वैल्यू एट आ जाएगी। लेंथ ऑफ़ टेक्स्ट की वैल्यू क्या हो जाएगी? लेंथ ऑफ़ टेक्स्ट की वैल्यू क्या हो जाएगी? एग्ज़ाम्पल से देखो मैं लिंक करता जा रहा हूँ। मैंने क्या किया, मैं सिर्फ़ एग्ज़ाम्पल से लिंक करता जा रहा हूँ। I N की वैल्यू क्या हो जाएगी? सब चैट में जवाब दें अभी फ़िलहाल। मुझे बस इतना बताओ I N की वैल्यू क्या हो जाएगी? एट हो जाएगी। एट माइनस इंडेक्स अगर मैं करता हूँ, मैंने यहाँ पे कहा I N minus index, अगर मैं एट माइनस इंडेक्स करता हूँ मेरे पास क्या वैल्यू आ जाएगी? पहली दफा लूप चल रहा है, पहली दफा लूप चल रहा है, सेवन हो जाएगी। सेवन कॉमा वन मतलब लास्ट वाली वैल्यू को एक्सट्रैक्ट करो, ठीक है। अब दूसरी दफा लूप चल रहा है, इंडेक्स की वैल्यू क्या हो चुकी है? अब बताओ इंडेक्स की वैल्यू क्या हो चुकी है? Now to. तो I N में क्या वैल्यू थी? Eight, eight minus two six हो गई। तो हमारे पास सिक्स करेक्टर पे जाओ, ए को एक्सट्रैक्ट कर दो, फिर थ्री हो जाएगी, फाइव पे चले जाओ, फिर फोर हो जाएगी, ई पे चले जाओ, फिर थ्री हो जाएगी, सी पे चले जाओ, फिर फोर, फिर टू, फिर वन, इस तरीके से हम लोग का काम चलता चला जाएगा। इंक्रीज हो गई है, पहले वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, इंडेक्स की वैल्यू will get increased और I N minus index मतलब वो कम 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 होता चला जाएगा आपके पास। जब मेरे पास करेक्टर, अच्छा मुझे पहले बताओ कि सी एच आर के अब कॉन्सेप्ट क्लियर है सबको कि ये कैसे काम कर रहा है? I N क्या था? I N जो है वो length of length of text plus one है, प्लस वन मतलब एट, एट माइनस इंडेक्स करो सेवन हो जाएगा।
एट माइनस टू करो सिक्स हो जाएगा। एट माइनस थ्री करो फाइव हो जाएगा। एट माइनस फोर करो फोर हो जाएगा। एट माइनस फाइव करो थ्री हो जाएगा। एट माइनस सिक्स करो, इस तरीके से काम करें। Eight minus one, eight minus two, eight minus three is equals to seven, फिर six, eight minus three five, eight minus four four, eight minus five, ये वन टू थ्री क्या है, ये सब क्या है, ये इंडेक्स की वैल्यूज हैं। Eight minus five will give you eight minus five three, फिर eight minus six will give you two, eight minus seven will give you one. तो मेरे पास एक ऑपोजिट इंडेक्स तैयार हो गया। तो पहले सेवन करेक्टर को एक्सट्रैक्ट किया which is are, फिर ए, फिर सी, फिर ई, फिर सी, फिर ए, फिर ए, फिर कैपिटल आर, इस तरीके से। तो ये मैंने लॉजिक अपनी अपनी खुद बनाई, ठीक है जी। चलो अब जब कैरेक्टर एक्सट्रैक्ट हो गया है, अब मैं क्या करूंगा, इसको कंकैटिनेट करवाऊंगा। कंकैटिनेट किस में करवाना है sir? Index is equal to length of text to one, कर सकते हो, इसको भी कर सकते हो। इंडेक्स नहीं इस्तेमाल करोगे सालार, वो जो फॉर लूप का है वो नहीं इस्तेमाल करोगे बेटा। जैन डायरेक्टली राइट का फंक्शन नहीं कर सकते ना अप्लाई, हमें एक एक कैरेक्टर को एक्सट्रैक्ट करके कंकैटिनेट करवाना है एम्प्टी के अंदर, सही। इस तरीके से काम करना है, एक एक कैरेक्टर को एक्सट्रैक्ट करवा के। देखो अगर यहाँ पे लिखा हुआ है ताहा, सही है, अगर यहाँ पे लिखा हुआ है ताहा फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं कहता हूँ राइट, तो मेरे पास क्या चीज़ वैल्यू आएगी? राइट के बाद भी मेरे पास वैल्यू ताहा ही आएगी। अगर मैं राइट फोर करता हूँ तो ये ऑपोजिट नहीं होता है, राइट फोर जो है बस वो ऐसे करके चार कैरेक्टर्स को एक्सट्रैक्ट करके ताहा ही वैल्यू आएगी। तो ये मिड फंक्शन करके ए को एक्सट्रैक्ट किया, ए को पहले लिया है, फिर एच को किया, फिर पहले लिया है, फिर ए किया, फिर टी, ये मिड के फंक्शन से हो सकता था, सही है। अच्छा अब देखो भाई, अब मेरे पास सी एच आर आ गया, मुझे इसको कंकैटिनेट करवाना है। अभी मैं अपर केस की लॉजिक नहीं लगाऊंगा जो कि आपके मार्क्स ने लगाई है, और बहुत गलत लॉजिक है, मैं बताता हूँ क्यों। चलो सी एच आर किया, अब इसको मुझे कंकैटिनेट करवाना है। किसके अंदर कंकैटिनेट करवाना है? एम टी के अंदर कंकैटिनेट करवाना है। तो मैं बोलूंगा M T is equal to C H R, जो भी वैल्यू है उसको कंकैटिनेट करना है। किसके साथ कंकैटिनेट करना है? एम टी के साथ। या पहले M T is equal to M T and C H R. ये हो गया जी कंकैटिनेशन आपकी, एंड फॉर। अच्छा, इस लूप के खत्म होने के बाद मेरे पास क्या आंसर आएगा? इस लूप के खत्म होने के बाद मेरे पास उस पर्टिकुलर स्ट्रिंग का रिवर्स्ड वर्जन आ जाएगा। इसमें किसी को कोई मसला? इस लूप के खत्म होने के बाद मेरे पास reversed version of my string value आ जाएगी। बेटा नहीं कर सकते, सुकून से देखो। अब मैं रुक रहा हूँ यहाँ पे, चलो मैं दो मिनट के लिए रुक रहा हूँ, सुकून से खुद देखो, मुझसे सवाल मत पूछो, अभी कोई सवाल नहीं पूछे, खुद लॉजिक को देखो, उसको सिर्फ देखो, कोड को गौर से देखो।
अब जरा सिर्फ़ इसी तरीके से कर सकते हैं। क्वेश्चन दिखाऊँ? बेटा क्वेश्चन ये था कि पैलिंड्रोम को आइडेंटिफाई करना था कि कोई अगर इसको ऑपोजिट करके पढ़ो तो क्या वो सेम है या नहीं है? मुश्तबा कर सकते हो, वो भी कर सकते हो। अच्छा मैं कोड को रन करके दिखाता हूँ तुम लोगों के लिए। एक ऐसी वैल्यू लेते हैं जो कि सेम नहीं है, जो कि पैलिंड्रोम नहीं है, सही है? एक ऐसी वैल्यू लेते हैं जो कि पैलिंड्रोम नहीं है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे वैल्यू ले रहा हूँ मैं, कोई नाम बताओ मुझे। ताहा ले लेते हैं, चलो, सही है, ताहा। तो ये ताहा जो एक स्ट्रिंग है, ये क्या है? ये पैलिंड्रोम नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अगर इसको ऑपोजिट पढ़ो तो ये आहट बन जाती है। तो विच is wrong same नहीं है। मतलब सेम इसको रीड नहीं करेंगे। तो अब जरा इसको रन करके देखते हैं। सिर्फ़ फॉर लूप को रन करके देखते हैं। मैंने कहा for index is equal to one to length of text length of text मतलब ताहा। तो लेंथ ऑफ़ टेक्स्ट क्या है भाई? सब मुझे जवाब देते रहो। लेंथ ऑफ़ टेक्स्ट क्या है? फोर आ गई मेरे पास वैल्यू चलो, जब मेरे पास वैल्यू फोर आ गई तो ये चार दफ़ा लूप चलेगा। अब उसके बाद I N I N मतलब एक रैंडम मैंने इंडेक्स लिया है अपनी तरफ़ से। अब length of text length of text मतलब four four plus one five चलो I N के अंदर क्या वैल्यू आ गई भाई? अब C H R mid text मतलब ये जो टेक्स्ट है, इस पे से एक्सट्रैक्शन करनी है। कहाँ से स्टार्ट करना है? ये देखो I N minus index I N में वैल्यू थी फोर प्लस वन फाइव तो फाइव माइनस इंडेक्स बताओ आंसर क्या आएगा मेरे पास? Five minus one five minus one answer क्या आएगा? फोर आ गया। मतलब फोर्थ करेक्टर पे जाओ और कॉमा वन फोर्थ करेक्टर पे जाओ और फोर्थ करेक्टर को एक्सट्रैक्ट कर लो। तो सी एच आर में वैल्यू ए आ चुकी है यस या नो किसी को कोई इशू इसमें? सही है? ए आंसर आ गया मेरे पास। चलो ए मेरे पास आ गया। कोई मसला यहाँ तक किसी को? ए तक पहुँचने में किसी को इशू? चलो बेहतरीन। अब मैंने कहा M T is equal to M T and C H R M T is equals to M T and C H R मतलब कंकैटिनेट करवाओ एम टी की पुरानी value which is M T string और इसको जोड़ दो, किसके साथ जोड़ो? मतलब अभी प्लस का साइन इस्तेमाल करूँगा ताकि आपको समझ आए। किसके साथ जोड़ोगे? एक ए के साथ। तो यहाँ पे वैल्यू अब क्या आ चुकी है? यहाँ पे वैल्यू ए आ चुकी है। सही है जी? एक दफ़ा लूप चल चुका है, अब इंडेक्स की value is changed to index की वैल्यू क्या हो चुकी है भाई अब? इंडेक्स की वैल्यू टू हो चुकी है। चलो अब रन करते हैं कोड को। I N length of text plus one I N की value five five minus index करो फाइव माइनस टू करो आंसर क्या आ रहा है? फाइव माइनस टू करो आंसर क्या आ रहा है?
Five minus two answer will be three. चलो three comma one, three comma one मतलब थर्ड कैरेक्टर पे जाओ which is H, H को एक्सट्रैक्ट करके कंकैटिनेट कर दो, तो ये हो गया एच। अब इंडेक्स की value is now three, five minus three करो, आंसर क्या आ रहा है? टू। तो टू पे जाओ, सेकंड कैरेक्टर पे जाओ और एक्सट्रैक्ट करके कंकैटिनेट कर दो, ए आ गया। अच्छा अब उसके बाद फिर से वही सेम चीज, अब इंडेक्स की वैल्यू is now four, अब लास्ट लूप चल रहा है, तो फाइव माइनस फोर आंसर क्या आएगा? फाइव माइनस फोर आंसर क्या आएगा? वन। तो फर्स्ट करेक्टर पे जाओ, उसको एक्सट्रैक्ट करो और यहाँ पे टी डाल दो। सही है, मेरे पास अब दो चीजें हो चुकी हैं, एक एम टी मेरे पास वैल्यू आ चुकी है उसमें A H A T which is art बन रहा है हमारे पास, और एक वैल्यू है ताहा। अब मुझे अगर इसको चेक करना है तो मैं यहाँ पे कंडीशन बनाऊंगा। सही है, मैंने कहा टेम्प के नाम से एक वेरिएबल बनाया जिसके अंदर मैंने स्टोर किया। अब देखना इसको यहाँ पे, जिसके अंदर मैंने क्या किया, मैंने कहा दोनों को अपर केस कर दो, you case. You case एक ऐसा मेरे पास बिल्ट इन फंक्शन है जो कि कोई भी स्ट्रिंग वैल्यू लेता है और उसके हर एक एक कैरेक्टर को अपर केस कर देता है। तो अगर मैं इसके अंदर एम टी पास करूंगा तो मुझे बताओ आंसर क्या आ जाएगा मेरे पास। अगर you case M T पास करूंगा तो आंसर क्या आ जाएगा? Capital A H A T, ऐसे ही है, capital A H A T. अभी इसी एग्जाम्पल को देख रहे हैं। और मैंने यहाँ पे कहा टेम्प टू के नाम से बना रहा हूँ, टेम्प टू के नाम से बना रहा हूँ, टेम्प टू के नाम से बनाया, मैंने कहा you case text. अब बताओ इसका आंसर क्या आएगा? टेम्प टू का आंसर क्या आएगा? टेम्प टू का आंसर क्या आएगा ये बताओ। अपर केस है बेटा, अपर केस में आ जाएगा T A H A upper case में। तो अब मेरे पास दोनों अपर केस में हो चुके हैं, यस या नो? दोनों अपर केस में हो चुके हैं। अब जब दोनों अपर केस में हो चुके हैं, अब मैं इजीली अपनी यहाँ पे इफ की कंडीशन अप्लाई कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे अब अपनी इफ की कंडीशन अप्लाई कर सकता हूँ। क्या इफ की कंडीशन होगी भाई मेरी? मेरी इफ की कंडीशन होगी कि अगर मेरी टेम्प की वैल्यू और टेम्प टू की वैल्यू बराबर है, क्या इफ की कंडीशन बना रहा हूं मैं? मैंने कहा if temp is equal to temp two तो वो पैलिंड्रोम है, ऐसे ही है, तो वो पैलिंड्रोम है। Then return true कर दो, रिटर्न ट्रू, और एल्स अगर नहीं है तो रिटर्न फॉल्स।
That's it ये कोड था। नहीं बेटा टू अपर जो है वो कंडीशन के लिए चेक होता है नवीद। अपर you case अगर कन्वर्ट करना होता है तो you case अगर चेक करना है कि वो अपर केस है तो टू अपर किसी को कोई इशू इसमें? क्या मेरा कोड सही है? सवाल। जैन सही है, कोई मसला नहीं, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। इनसाइड करो आउटसाइड करो, कोई फ़र्क नहीं इशू नहीं। क्या मेरा कोड सही है? Yes you know it works Ubaid क्या इशू है? मोहित क्या इशू है? चलो बताओ। जिस जिसने नो कहा है वो बताए। क्या इशू है इसमें? एंड फ़ंक्शन करना है? <laughs> माजरत भाई। चलो, खुश रहो तुम लोग भाई। एंड फ़ंक्शन नहीं this was not the answer that I am looking for else की इंडेंटेशन से कोई फ़र्क नहीं यार, इतना इशू नहीं, ये लो, ठीक है, खुश हो जाओ। इतना बड़ा इशू नहीं है इसमें। डिक्लेरेशन के मैं अभी करता नहीं हूँ क्लास के अंदर नहीं करता हूँ। तुम लोग कर लेना, जितने वेरिएबल्स बनाओ, वो आसान काम है। अच्छा अब सवाल। According to your mark scheme सही है? मार्क स्कीम के मुताबिक आपका कोड सही है। लेकिन क्या कोड सही है? सवाल है नहीं। क्यों? मैं बताता हूँ। बेहतरीन जहरा, बेहतरीन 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 बेहतरीन। बहुत आला। नहीं नहीं, उससे फ़र्क नहीं पड़ता जहरा। वो पूरी स्ट्रिंग भी ले सकता है। नहीं, तुम गलत पहुँची हो, गलत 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 गलत। You case जो वो पूरी स्ट्रिंग भी ले सकता है। एक सिंगल करेक्टर भी ले सकता है, पूरी स्ट्रिंग भी ले सकता है। सवाल, अब हम जरा अपनी एग्ज़ाम्पल देखते हैं। मेरे पास एग्ज़ाम्पल में उसने इंटीजर्स भी दिए हैं यस या नो क्या इसको तुम अपर केस कर सकते हो? ये चीज़ आपके एग्जामिनर के दिमाग में भी नहीं थी तो उसने तो किया हुआ था तो गलत अप्रोच है। ये चीज़ गलत हो जाएगी, यहाँ से अगर कोई इंटीजर पास कर दिया उसने तो ये एरर दे देगा आपको। तो you case चार ए के अंदर आपने यहाँ पे अगर वन वैल्यू स्ट्रिंग पास कर दी तो ये गलत हो गया। अगर यहाँ पे चार बी के अंदर टू पास कर दी तो ये गलत हो गया। सही है? तो ये तो सवाल आपका इस तरीके से यहाँ पे आके गलत हो जाता है। इस सिनेरियो को अगर हम करना चाहें, सही है? तो अब हमें यहाँ पे इफ़ की कंडीशन अप्लाई करनी पड़ेगी कि अगर आपकी जो टेक्स्ट वाली स्ट्रिंग है वो अगर इस डिजिट है, इस नम है, सॉरी इस नम है, अगर अगर इस नम की कंडीशन ट्रू हो रही है तो आप लोग अपर केस नहीं करोगे, बस डायरेक्ट कंपैरिजन करोगे, क्योंकि उसमें कोई अपर केस होता ही नहीं है आप लोगों ने। सही है? अगर इज़ नम है, इज़ नम मतलब कि अगर नंबर्स हैं उसके अंदर तो उसका मतलब क्या है?
नहीं, हर नंबर को नहीं चेक करना अब्दुल्ला। मैंने जब उसको ऑपोजिट कर दिया ना रिवर्स ऑर्डर में लिख दिया, अब मुझे उसको बस ये चेक करना है कि वो क्या जो स्ट्रिंग थी, वो नंबर वाली स्ट्रिंग थी या आपके टेक्स्ट वाली स्ट्रिंग थी। सही है? इस तरीके से चेक करना है। What if it includes both हाँ चलो अच्छा सवाल है, लेकिन हम लोगों ने अभी एग्ज़ाम्पल डेटा के मुताबिक काम कर रहे हैं ना। हम बोलते हैं कि एग्ज़ाम्पल डेटा पे नहीं दिया था उसने। अच्छा सवाल है, अगर दोनों होंगे तो फिर हम लोगों को क्या करना पड़ेगा? तो उसका बहुत लंबा कोड हो जाएगा, बहुत लंबा कोड हो जाएगा। हर एक कैरेक्टर को चेक करना पड़ेगा फिर। If that character is not digit तो फिर हम लोग क्या करेंगे? तो उसको फिर हम लोगों ने डायरेक्टली करना है यूकेस नहीं इस्तेमाल करना। तो अब हम यहाँ पे करते हैं, एक जल्दी से एक छोटी सी कंडीशन बना लेते हैं। बोलो अब्दुल्ला, क्या हो सकता है? हाँ नबी तो पूछो ना बेटा you have a question लेकिन क्वेश्चन डायरेक्टली पूछो ना। Sir in for loop can we do length of string to one seven to one कर सकते हो, नवीद बिल्कुल कर सकते हो, अच्छी अप्रोच है, कर सकते हो। एम के साथ इंटीजर का एंड फ्लैग फिर। हम्म, नहीं ना बेटा, नहीं नहीं अब्दुल्ला, नहीं नहीं कर सकते। नहीं मिड में लेफ़्ट कहाँ से आगे नहीं हो सकता सर क्लास के बाद। अच्छा मैं देखते हैं उसको अभी। सही है तो अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, मैं करके दिखाऊँ या देखो यहाँ पे बस एक छोटी सी कंडीशन तुम लोग को बता देता हूँ कि अगर तुम लोग करते मेरे पास यहाँ पे जगह नहीं है। देखो यहाँ पे करते क्या कि इफ़ की कंडीशन अप्लाई होती पहले, इफ़ की कंडीशन में क्या चीज़ आती, इफ़ की कंडीशन में तुम लोग चेक करते if is नम, हाँ तो जब इक्वल नहीं होंगे तो वो फॉल्स रिटर्न कर देगा ना महविश। अगर टेम्प वन और टेम्प टू इक्वल नहीं है तो वो फॉल्स रिटर्न कर देगा, मतलब ये पैलिंड्रोम नहीं है। क्या ये पैलिंड्रोम है? नहीं ना, ताहा और आहट इक्वल तो नहीं होते ना महविश, इक्वल होते हैं बस, तो वो फॉल्स रिटर्न कर देगा। अगर for example race car is equal to race car तो फिर वो ट्रू रिटर्न कर देगा। इफ़ की कंडीशन लगेगी if is num text, अगर ये कंडीशन ट्रू होती है is equal to true, अगर ये ट्रू रिटर्न करता है तो मुझे क्या करना है, मुझे डायरेक्टली ये कंडीशन को अप्लाई करना है विदाउट डूइंग अपर केस। मैं ये डायरेक्टली कंडीशन को अप्लाई कर दूँगा which will be if is num text is equal to true then this comparison, else if ये वाला कंपैरिजन, पूरी कंडीशन फिर से आ जाएगी।
बिल्कुल कर सकते हो Zain you can still use it तो ये अप्रोच थी। ना भी करो तो अकॉर्डिंग टू your marks पूरे मार्क्स मिल गए। इजनम क्या था? इजनम जो है वो चेक करता है कि उसमें डिजिट्स तो नहीं है, क्या है? दे सकता है सद्दाम, ना भी दे तो कोई मसला नहीं, हम कर चुके हैं इसके बारे में डिटेल क्लास इजनम कहाँ आएगा? इजनम सबसे पहले कंडीशन चेक करोगे ना, ये वाला अपर केस अप्लाई करने से पहले इजनम को चेक करोगे। सही है? तो ये काम था भाई आप लोगों का पूरा सवाल इस तरीके से करना था। ये भी कर सकते थे, एक और अप्रोच देखो, एक और अप्रोच देखो कि आप लोग फॉर के लूप को ऑपोजिट चला लो, सेवन टू वन कर लो, सेवन टू वन भी किया जा सकता है। क्लियर? सेवन टू वन करेंगे और उसके बाद आप स्टेप नेगेटिव वन भी कर सकते हैं, तो वो नेगेटिव इंक्रीमेंटेशन होती चली जाएगी। यही अप्रोच फॉलो की थी तुमने? हाँ हाँ, तो सेवन टू वन कर लो, seven two one, seven two one करके उसको फिर स्टेप नेगेटिव वन कर लो। स्टेप नेगेटिव वन से क्या होता है? नेगेटिव इंक्रीमेंटेशन स्टार्ट। हाँ, फिर वो I N की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिंपल। सही है जी। तो ये सवाल था। अच्छा, अब एक सवाल और आता है आप लोगों का, एक मिनट रुको, मैं तुम लोगों के सवाल देखता हूँ, क्लास के बाद में बात करते हैं इसके तुम लोगों के क्वेश्चन से। एक चीज़ मुझे समझा दो, एक पहली चीज़, तुम लोग इस लॉजिक पे बिल्कुल भी पहुंच नहीं सकते हो एग्जाम के दौरान, ऐसे ही है? ये भी एक अच्छा वो है सवाल कि यहाँ तक ये तो समझ तो आ गई है तुम लोगों को, चलो कि ये खुद कैसे सोचोगे, सवाल ये है। सही है, सवाल ये है कि खुद कैसे सोचोगे। तो ये बात नहीं है कि मैंने ये इसको बस पहली दफ़ा में अटेम्प्ट कर लिया, ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। कोई भी ऐसा नहीं कर सकता, कोई भी, मैं जितना पढ़ा लूँ दस साल लग जाए मुझे, लेकिन फिर भी हर प्रॉब्लम के अंदर कोई भी प्रॉब्लम दे आपको सोचना है उसके बारे में। तो इसमें मैंने कैसे सोचा मैं वो बता देता हूँ तुम लोगों को। मैंने इसका सोल्यूशन जो आ, खुद क्रिएट किया, ये तुम लोग के सामने ही क्रिएट किया है। तो मैंने किस तरीके से सोचा, मैंने सोचा ये कि भाई पैलिंड्रोम क्या कहता है। पैलिंड्रोम कहता है ये कि अगर इसकी वैल्यू को उल्टा करके पढ़ो तो वो सेम होनी चाहिए, सही है। तो अगर वो सेम होनी चाहिए तो उल्टा करके पढ़ो तो सेम होनी चाहिए। मुझे क्या समझ आया कि अगर मैं इस चीज़ को स्ट्रिंग को एक एक करके मैंने पहले अपनी लॉजिकल थिंकिंग पे मैंने फोकस किया कि मुझे ये समझ तो आए कि मैं करूँगा क्या। मैंने बस अभी पहले एक अंडरस्टैंडिंग बिल्ड की अपनी, सिर्फ़ सवाल को पढ़ते वक्त, कि मैं एक एक करके एक करेक्टर को अगर इसको ऑपोजिट कर दूँ, जैसे अगर ताहा लिखा हुआ है, कैसे करेंगे वो बाद में सोचना है, सही है? कैसे करेंगे इसको बाद में सोचना है, पहले क्या चीज़ सोचनी है कि यहाँ तक रास्ता ढूंढना कैसे है, सही है? ये मैं पहले भी समझा चुका हूँ तुम लोगों को प्रॉब्लम सॉल्विंग की क्लास में कि पहले रास्ता ढूंढोगे फिर बाद में उस पर चलना स्टार्ट करेंगे, सही है? तो पहले रास्ता ढूंढो कि अगर ताहा को, अगर मुझे इसको चेक करने के ये पैलिंड्रोम है तो मुझे इसको ऑपोजिट करना है, एक करेक्टर को ऑपोजिट कर करके एक्सट्रैक्ट करते जाओ और एक दूसरी स्ट्रिंग में स्टोर करते जाना होगा। कैसे करेंगे वो बाद में सोचेंगे इसके बारे में। फिर इन दोनों को अगर कंपेयर करवाता हूँ तो अगर ये सेम है तो पैलिंड्रोम है, नहीं है तो ये पैलिंड्रोम नहीं है। इसका मतलब क्या है कि मेरी एक रास्ता मुझे दिख गया, अब मुझे यहाँ तक पहुँचना है, मुझे गोल दिख गया अपना, यहाँ तक पहुँचना है। अब मैं इसके बारे में सोचूँगा कि अगर मैं एक एक करेक्टर को एक्सट्रैक्ट करवाता हूँ तो मैं इसमें इस्तेमाल करता हूँ इंडेक्स कॉमा वन, अगर मुझे सेवन से करना है तो मैं क्या करूँगा, अब सोचूँगा इसके बारे में, तो इसको टाइम दूँगा, सुकून से बैठ के सोचूँगा, हेड डाउन करके बैठ जाओ अगर कोई चीज़ समझ नहीं आ रही और सोचो इसके बारे में। जब तक सोचोगे नहीं, नहीं कर पाओगे, छोड़ कर आ जाओगे, कंफर्म छोड़ कर आ जाओगे। सोचना है और ये दिमाग में रख लो कि तुम्हें आंसर मिल जाएगा अगर सोचोगे तो। एक पॉइंट आता है, फॉरन क्लिक हो जाता है कि अच्छा अगर मैं ये करके देखता हूँ। और कभी भी सोचने का ये मतलब नहीं है, सोचने का ये मतलब नहीं है कि तुम लोग सिर्फ सोचते ही रहो। कभी कभार चीज़ें करने से बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल मैंने तुम लोगों को एक चीज़ करके दिखाई, मैंने रेस कार की एग्जाम्पल ली थी और उससे फिर मैंने अपनी इंडेक्स की वैल्यूज़ को सही किया कि प्लस वन कहाँ करना चाहिए, सबट्रैक्ट कहाँ करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, लूप के अंदर कैसे होगा। मैंने क्या किया, मैंने सोचा एग्जाम्पल हमेशा जो है बिल्कुल पेंसिल से कर लो, कोई मसला नहीं, पेंसिल रखो अपने पास, उससे ही अटेम्प्ट कर लो कि एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल डाटा अपने इस्तेमाल करो, उसको विजुअलाइज करो, चीज़ों को पेपर पे करना स्टार्ट करो, सोल्यूशन करोगे तो ही तुम लोगों का कोड बन पाएगा, सही है। तो ये अप्रोच थी, इस तरीके से मैंने इसको सॉल्व किया था सवाल को, हर एक ही चीज़ को रीड करने के बाद, सही है जी। इसके सवाल और करेंगे ताकि आप लोगों को समझ आए। इसकी लॉजिक नहीं समझनी थी सवाल की, इसको ये समझना था सवाल पढ़ते कैसे हैं, उसका सोल्यूशन बनाते कैसे हैं। इसलिए ये सेम सवाल नहीं आएगा आगे तो अच्छी बात है, नहीं आया तो फिर सोचना है। ठीक है जी, let me stop the recording, फिर आप लोगों के सवाल देखता हूँ मैं। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।